हेलो स्टूडेंट, तो हम लोगों ने A S T C rule पढ़ा था लास्ट सेशन के अंदर, क्यों ना उसकी थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर ली जाए। तो A S T C rule एक बार और मैं यहाँ पे वो दोनों तीनों लाइंस बना के थोड़ा सा उसको अंडरस्टैंडिंग हम लोग समझ लेते हैं। तो हम लोगों को क्या ड्रॉ कर लेना चाहिए, एक्स मतलब चेंजिंग और नॉट चेंजिंग लाइन, वैसा कुछ ड्रॉ कर लेना चाहिए ताकि हम ये वैल्यू इजीली कैलकुलेट कर पाएँ। तो देखो यहाँ पे मैंने तुम लोगों को बताया था कि जीरो डिग्री कहाँ होता है, यहाँ पे जीरो डिग्री कुछ होता है। अब हम 90 इसके अंदर ऐड करते हैं तो हम यहाँ पहुँच जाते हैं। अब इसमें फिर 90 ऐड करो तो कहाँ हो जाएंगे हम 180 डिग्री पर। इसी तरीके से इसके अंदर 90 ऐड करेंगे तो हम कहाँ पहुँच जाएंगे 270 डिग्री पर। इसमें 90 ऐड करेंगे हम तो 360 डिग्री पहुँच जाएंगे। तो मतलब हम लोगों ने एक यहाँ से शुरू करके ये 90, ये 180 और फिर ये 270 वापस 360 पे पहुँच गए। अब ज़रूरी नहीं है हम यहाँ रुक जाएँ, हम आगे भी बढ़ सकते हैं। हम यहाँ पे कितना भी रोटेशन कंप्लीट कर सकते हैं। अब जैसे कि मान लो मैंने ये रोटेशन कंप्लीट किया तो एंगल क्या क्या रहेगा। अब देखो स्टॉप नहीं हो जाना है, जैसे यहाँ मान लो ये 360 था तो उसके बाद 360 में फिर 90 ऐड कर दो तुम तो ये कितना हो जाएगा 450। इसी तरीके से आगे क्या हो जाएगा 540। जहाँ 270 है वहीं पे 90 फिर ऐड कर दो तो ये कितना हो जाएगा 630। आगे कितना हो जाएगा 720। इसी तरीके से 720 में भी 90 ऐड करते जाओ तो ये कितना हो जाएगा 810। फिर आ जाएगा हमारा 900। समझ पा रहे हो, 90 ऐड करना है हम लोगों को। अब ये कितना हो जाएगा 990। इसी तरीके से 990 में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा 1080। फिर 90 ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा 1170। फिर इसमें 90 ऐड करेंगे तो ऐसे कितना होता जाएगा 1260। फिर इसके अंदर 90 ऐड करते जाओ तो हम ऐसे चक्कर पे चक्कर काटे जा रहे हैं। ये हमारा तीसरा राउंड है तो ये कितना हो जाएगा 1350। इसी तरीके से नेक्स्ट क्या हो जाएगा 1440 और नेक्स्ट हो जाएगा, चलो यहीं तक ही करते हैं कंप्लीट, है ना, ठीक है। ऐसे हम लोग बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे इनफाइनाइट तक हम लोग जा सकते हैं। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों को क्या कैलकुलेट करना था, साइन 225। तो ये तो पहले ही राउंड में कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि ये सभी के सभी वैल्यू 360 डिग्री के अंदर ही है। तो अगर मैं पहला क्वेश्चन सॉल्व करना चाहता हूँ तो वो क्या लिखा हुआ है मेरे पास, साइन 225 डिग्री। अब हमें 225 डिग्री पहचानना है कि वो 180 और 270 के बीच में है। तो इसके दो तरीके हैं, या तो 180 प्लस समथिंग या फिर 270 माइनस, कैसे भी कर लो, जाएंगे तो हम थर्ड क्वाड्रेंट में, और साइन है और थर्ड क्वाड्रेंट है तो साइन थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, देखो हम लोगों का जो रूल है वो कैसा है, A एस टी सी, और जहाँ टी लिखा हुआ है हम टू टू डिग्री को लेकर वहीं हैं, और यहाँ साइन है तो आंसर तो नेगेटिव आएगा, वो तो पक्की बात है। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, साइन 180 प्लस, अब 225 के लिए कितना ऐड करें, तो आई थिंक 45 ऐड करेंगे तो पहुँच जाएंगे हम यहाँ पे, क्लियर। तो साइन 180 प्लस थीटा क्या होगा, जो तुमने मैंने प्रैक्टिस करने के लिए बोला था, तुमने किया होगा, तो ये हो जाएगा माइनस साइन 45, और माइनस साइन 45 से इसकी वैल्यू हम लोगों को मिल जाएगी। Minus sine 45 is equal to ये कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो ये वैल्यू हमें पहली वाली का आंसर मिल गया माइनस वन। पहले वाले का आंसर कितना हो गया भाई, माइनस, ओ सॉरी यहाँ पे गलती कर दी हमने, साइन 45 कितना होता है, वन बाई रूट टू होता है, तो ये कितना हो जाएगा minus one upon root two. तो आंसर हमारा माइनस वन नहीं होगा, आंसर हमारा क्या होगा, minus one upon root two. तो पहले वाले का आंसर हम कैलकुलेट कर चुके हैं। अब हम दूसरे वाले का कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है वो हम देख लेते हैं। तो सेकंड नंबर का जो क्वेश्चन है उसको हम सॉल्व करने के लिए देखते हैं, वो है कॉस 330। अब देखो 330 360 से तो कम और 270 से ज़्यादा है, मतलब ये कौन सा क्वाड्रेंट की बात हो रही है, फोर्थ, और कॉस के साथ, इसलिए मतलब हमारा आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, कॉस 270 प्लस भी लिख सकते हैं और 360 माइनस भी लिख सकते हैं। अगर 270 प्लस करेंगे तो चेंज करना पड़ेगा, 360 माइनस लिखेंगे तो कुछ भी चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो 360 माइनस 30 मैं इसको कर लेता हूँ, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट है इसलिए आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव। हमें दो ही तो बातों का ध्यान रखना है, प्लस माइनस या चेंज। एक हम, एक हमें ध्यान रखना है, पहली बात प्लस या माइनस लिखें, दूसरी बात हमें क्या ध्यान रखनी है कि हमें चेंज करना है नहीं करना। तो 360 नॉट चेंजिंग लाइन पर होता है, तो इसलिए एक ऐसे ही ऐसे ही क्या हो जाएगा, कॉस का कॉस ही रहेगा और कॉस 30 हो जाएगा। और कॉस 30 की वैल्यू तो हम जानते हैं, कॉस 30 इज इक्वल टू कितना होता है, रूट थ्री बाई टू। तो ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरीके से हम थर्ड वाला क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं। थर्ड वाला क्वेश्चन के अंदर क्या लिखा हुआ है, टेन वन फिफ्टी। और टेन वन फिफ्टी तो भाई 90 से ये ज़्यादा होगा, 180 से कम होगा, मतलब कौन से क्वाड्रेंट की बात हो रही है, सेकंड। अब सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ साइन पॉजिटिव होता है, इसका मतलब टेन नेगेटिव होता है, टेन नेगेटिव होता है, इसका मतलब हमारा आंसर आएगा नेगेटिव, ये हमें पहले से ही पता है। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं भाई, tan one eighty minus thirty degree हम लिख सकते हैं। अब 180 है तो चेंज कुछ होगा नहीं, पर माइनस तो आएगा, तो माइनस टेन थर्टी हो जाएगा, और टेन थर्टी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री होती है, तो आंसर कितना हो गया, minus one upon under root three. Clear, बात समझ में आ गई। अब अगर इतना सा समझ में आ गया है तो हम और भी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो तुम्हें दिख रही है वैल्यू साइन 765। तो 765 अभी जो मैंने एंगल्स लिखे ना उससे तुम पता लगा सकते हो कि ये कौन से क्वाड्रेंट में होगा। क्लियर, कैसे? देखो 720 से तो ज़्यादा होगा, पेन चेंज कर लेते हैं इस बार हम लोग।
देखो 720 से ज़्यादा है 765 और किससे कम है ये, 810 से कम है। तो 720 में कितना ऐड करें कि साइन 765 आ जाए, तो हम ऐसा कुछ कर सकते हैं। देखो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं और हम इसको लिख सकते हैं साइन 720 डिग्री प्लस कितना करेंगे 65 हो जाएगा 45 डिग्री। अब देखो जहाँ 720 है वहीं 360 है, वहीं 1080 है, वहीं 1440 है, तो इसका मतलब हम उसमें कुछ ऐड कर रहे हैं। ऐड कर रहे हैं मतलब हम कौन से क्वाड्रेंट में जा रहे हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सबका सब क्या होता है, पॉजिटिव, तो प्लस तो रहेगा ही सही। और 720 उसी लाइन पर है जहाँ 360 है, मतलब नॉट चेंजिंग लाइन, तो साइन का साइन रहेगा, तो साइन 45 इज इक्वल टू हो जाएगा वन बाय रूट टू। तो पहला वाला क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके हैं जिसकी वैल्यू कितनी आ गई, वन बाय रूट टू। अब देखो ये वैल्यू कैलकुलेट हो गई, कितनी आ गई भाई ये वन अपॉन रूट टू, और ये पॉजिटिव आई। पॉजिटिव क्यों आई, क्योंकि पहला क्वाड्रेंट है। अब हम लोग सेकंड वाला क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। तो सेकंड वाले क्वेश्चन के अंदर हम लोगों को सबसे पहले देखना पड़ेगा कि यहाँ लिखा क्या है। तो भाई यहाँ लिखा है माइनस। अब देखो कॉसेक का माइनस तो क्या आ जाता है, बाहर आ जाता है। ये हम लोगों को बात पता होनी चाहिए, साइन का माइनस बाहर आ जाता है, कॉस का माइनस बाहर नहीं आता, वो माइनस अंदर ही अंदर क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। क्यों, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या पॉजिटिव होता है, कॉस, साइन पॉजिटिव नहीं होता। क्लियर। तो इसके लिए भी हमें हम लोग नोट लिख लेंगे। तो सबसे पहले हाँ, ये माइनस हम लोगों को बाहर निकाल लेना चाहिए, minus cosec one four one zero. अब देखो हमारा सारा कंसंट्रेशन होना चाहिए वन फोर वन जीरो के अंदर। तो देखो ये वन फोर फोर जीरो से कम है और वन थ्री फाइव जीरो से ज़्यादा है, इससे तो सिक्सटी ज़्यादा है और उससे कितना आ, कम है, ये थर्टी कम है। तो इसको हम लोग कैलकुलेशन इसकी बिल्कुल कर सकते हैं और वो किस तरीके से होगी, देखो ये माइनस तो एज इट इज़ अपनी जगह ही है, हम इसको लिख सकते हैं cosec one four four zero minus ten thirty degree हम लिख सकते हैं। अब देखो जहाँ वन फोर फोर जीरो है वहीं वन जीरो एट जीरो है, वहीं सेवन ट्वेंटी है, वहीं थ्री सिक्सटी, वहीं जीरो है, मतलब हम इसको जीरो लिख सकते हैं। तो इसको अगर हम जीरो लिख सकते हैं तो हम ये क्या हो जाएगा हमारा बराबर में माइनस कॉसेक माइनस थर्टी। अब ये माइनस दोबारा बाहर आ जाएगा तो ये दोबारा माइनस बाहर आके क्या हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा हमारा कॉसेक थर्टी, और cosec thirty is equal to होता है mine one upon sine thirty, और sine thirty one by two होता है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी टू। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा cos minus one seven one zero. तो कॉस का माइनस प्लस हो जाता है भैया, ये बात तो हमें ध्यान रखनी है। तो कॉस ये कितना हो गया वन सेवन वन जीरो, हम इसी को इतना लिख सकते हैं।
कॉस का माइनस हम क्या लिख सकते हैं, प्लस। अब ये वन सेवन वन जीरो को ढूंढो ये है कहाँ, तो एक्चुअली हम लोग तो वन फोर फोर जीरो पे स्टॉप हो गए थे, तो हमें थोड़ा और आगे जाना चाहिए। तो ये कितना हो गया भाई, वन फाइव थ्री जीरो। इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, वन सिक्स टू जीरो, और आगे हमारे पास आएगा वन सेवन वन जीरो। ओके, तो हम नज़दीक आ रहे हैं थोड़ा थोड़ा, वन सेवन वन जीरो पे ही हम लोग हैं एक्चुअली। कहाँ हैं हम लोग, वहीं पर ही हैं। अब देखो ये थोड़ा सा हम लोगों को पता होना चाहिए कि कॉस टू सेवेंटी हो या कॉस थ्री सिक्सटी हो या कॉस नाइन नाइन्टी हो या कॉस वन थ्री फाइव जीरो हो या कॉस वन सेवन सेवन जीरो, ये सब जीरो होते हैं। इसी तरीके से कॉस नाइन्टी, कॉस फोर फिफ्टी, कॉस वन एट टेन और ये कॉस, ये सब की सब वैल्यू क्या होती है, जीरो। ये अभी हम लोग इसके बारे में देखेंगे। तो यहाँ से हम लोग इसकी वैल्यू डायरेक्ट लिख सकते हैं, कॉस कितना लिख सकते हैं हम इसको, जीरो लिख सकते हैं, मतलब ये कॉस नाइन्टी के बराबर होगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। अब देखो यहाँ पे हो सकता है कुछ कन्फ्यूज़न, जिस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देता हूँ। वो इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो क्या क्या है। सबसे पहली बात, साइन के अंदर माइनस थीटा लिखा है तो उसको हम हमेशा क्या लिखेंगे, minus sine theta. This have, ये हम लोगों को याद रखना है। इसी तरीके से कॉस का जो माइनस थीटा होता है, कॉस की डाइजेशन पावर थोड़ी अच्छी होती है, ऐसा हम समझ सकते हैं, और डाइजेशन अच्छा होने की वजह से ये माइनस को खा जाता है, तो ये ऐसा हो जाता है सिर्फ कॉस थीटा। अब देखो टेन के अंदर भी क्या होगा, वैसे ही जो साइन के अंदर होता है, टेन माइनस थीटा अगर कहीं लिखा हुआ है तो उसको तुम हमेशा क्या लिखोगे, माइनस टेन थीटा। क्लियर। अब जो टेन में हो रहा है कोट में भी वही होगा, तो कोट अगर माइनस थीटा लिखा है तो तुम ऑब्वियसली उसको क्या लिखोगे, माइनस कॉट थीटा, क्योंकि देखो वो है क्या, साइन अपॉन कॉस, तो साइन वाला माइनस तो रहेगा ही सही ना। इसी तरीके से नेक्स्ट नंबर है सेक माइनस थीटा का, तो सेक बिल्कुल वैसे ही बिहेव करेगा जैसे कॉस बिहेव कर रहा है, क्योंकि एक दूसरे के इन्वर्स है। अगर एक पॉजिटिव होगा तो दूसरा भी पॉजिटिव होगा, और एक नेगेटिव होगा तो दूसरा भी नेगेटिव होगा। अगर एक्स अपॉन वाई पॉजिटिव है तो वाई अपॉन एक्स थोड़ी ना नेगेटिव हो जाएगा, मतलब एक नंबर पॉजिटिव है तो उसका इन्वर्स भी क्या होगा, पॉजिटिव, अगर नेगेटिव है तो उसका इन्वर्स भी क्या होगा, नेगेटिव। तो ये क्या हो जाएगा, सेक थीटा। इसी तरीके से अगर कहीं लिखा है कॉसेक माइनस थीटा, तो ये माइनस बाहर आ जाएगा साइन की तरह, माइनस कॉसेक थीटा, ऐसा हम लिख सकते हैं। क्लियर। अब देखो कुछ और बातें हैं जो मैंने तुम लोगों के लिए छोड़ी थी, जैसे कि लास्ट क्लास के अंदर हम लोगों ने ये लिखा था नाइन्टी प्लस समथिंग। इसी तरीके से हम और लिख लेते हैं यहाँ पे, थोड़ी सी इससे क्या होगी, प्रैक्टिस बढ़ जाएगी, प्रैक्टिस बढ़ जाएगी, उसके लिए हम लोग ऐसा कर रहे हैं। तो हम लोगों ने क्या लिखा था, नाइन्टी प्लस लिखा था, अब हम लोगों को वन एटी माइनस लिखना है। अब हम लोग किसके बारे में लिख रहे हैं, one eighty minus theta angle के बारे में लिख रहे हैं। तो हम लोग क्या क्या लिख सकते हैं भाई, साइन वन एटी माइनस थीटा। इसी तरीके से हम क्या लिख सकते हैं, कॉस वन एटी माइनस थीटा। ये सब सेकंड क्वाड्रेंट में ही जाने के रास्ते हैं, क्योंकि वन एटी माइनस थीटा मतलब वन एटी से माइनस करेंगे तो कौन से क्वाड्रेंट में जाएंगे हम, सेकंड क्वाड्रेंट में जाएंगे ना।
इसी तरीके से हम लिख सकते हैं tan one eighty minus theta की वैल्यू भी हम लिखना चाहते हैं। सभी के सभी सिक्स Trigonometry रेशियो हम लोगों को लिख देने हैं। Cot one eighty minus theta, अगर 135 लिखा है कहीं निकालने के लिए तो ये हम लोग यूज़ करेंगे सेक 180 माइनस थीटा। इसी तरीके से कहीं लिखा है कॉसेक 180 माइनस थीटा। अब देखो बराबर में हम आंसर क्या-क्या लिख सकते हैं। तो 180 माइनस थीटा का मतलब कौन सा है भाई, सेकंड क्वाड्रेंट। और सेकंड में कौन पॉजिटिव होता है, वहाँ पॉजिटिव होता है सिर्फ साइन और कॉसेक, तो बस वहीं पॉजिटिव आएंगे, बाकी जगह अपने आप क्या आ जाएगा भैया, अपने आप क्या आ जाएगा, negative, minus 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 minus. अब 180 क्योंकि नॉट चेंजिंग लाइन पर है तो साइन का साइन रहेगा, मतलब कहीं साइन 180 माइनस थीटा लिखा है तो हम उसको क्या लिखेंगे, sine theta. Cos 180 minus theta लिखा है तो उसको क्या लिखेंगे हम, cos theta. Tan 180 minus theta लिखा है तो उसको हम टेन थीटा ही लिखेंगे। इसी तरीके से कॉट थीटा, तो ये माइनस कॉट थीटा है अगर इसको पूरा पढ़ा जाए तो, और ये क्या हो जाएगा, माइनस सेक थीटा। इसी तरीके से लास्ट आंसर आ जाएगा प्लस कॉसेक थीटा। तो ये कौन सा क्वाड्रेंट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, सेकंड क्वाड्रेंट कंप्लीट कर लिया। इसका हम एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। एग्जाम्पल हम किससे रिलेटेड करें, देखो सेक वाला हमने नहीं किया, ये एग्जाम्पल हम लोग कर लेते हैं। जैसे कि सपोज करो सेक 135 किसी ने बोला कैलकुलेट करो, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं भैया, सेक 180 माइनस 45, ऐसा हम लिख सकते हैं। अब सेक 180 माइनस 45, अब हमेशा तुम्हें ये जो बातें मैं लिखा रहा हूँ इसको रटना नहीं है, समझना है। दो बातें मैं पहले ही बोल चुका हूँ, वापस बोल रहा हूँ, दो बातें। पहली बात क्या, साइन क्या रखना है हमें, तो देखो सेक 135, सेक 135, 135 कौन से क्वाड्रेंट में, सेकंड में, और सेकंड में सिर्फ साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है, कॉसेक नेगेटिव, इसलिए इसलिए हमारा आंसर क्या आएगा, माइनस, माइनस तो आएगा ही आएगा। अब 180 की वजह से चेंज भी नहीं होगा, बस हम कर चुके हैं, बस यहाँ 45 लिख दो तो ये कितना हो जाएगा, कॉस 45 होता है वन अपॉइंट रूट टू, तो ये होता है रूट टू, तो हमारा आंसर कितना हो गया भैया, माइनस रूट टू। ठीक है, अब हम लोग थर्ड क्वाड्रेंट में जाने की कोशिश करते हैं। कौन से क्वाड्रेंट में जाने की कोशिश करते हैं हम, थर्ड क्वाड्रेंट में। तो थर्ड क्वाड्रेंट में जाने के क्या-क्या रास्ते हो सकते हैं। एक हो सकता है 270 माइनस थीटा, और एक हो सकता है, देखो थर्ड क्वाड्रेंट में जाने के लिए हम लोग यहाँ पे वो बना देते हैं, ये देखो ये 0, ये 90, ये 180, ये 270। ठीक है, तो यहाँ पे जाने के जो है दो रास्तों में से ये 270 माइनस थीटा तो है ही से हमारे पास, पर इसको हम राइट हैंड साइड में लिख देते हैं। देखो इसको हटा देते हैं हम यहाँ से, तो हम क्या लिख सकते हैं थर्ड क्वाड्रेंट में जाने के लिए? 180 प्लस थीटा एक तरीका हो सकता है थर्ड क्वाड्रेंट में जाने का, और एक तरीका हो सकता है 270 माइनस थीटा। ठीक है, एक तो 270 माइनस थीटा और एक 180 प्लस। अब देखो यहाँ क्या होता है A S T C rule के अकॉर्डिंग टी, मतलब यहाँ पे टेन और कॉट पॉजिटिव होंगे और बाकी सब क्या होंगे, नेगेटिव। तो वन बाय वन हम सभी की वैल्यू लिख देते हैं यहाँ पे। तो देखो साइन 180 प्लस थीटा, इसी तरीके से हम क्या लिख सकते हैं कॉस 180, सभी छः के छः लिख देते हैं हम यहाँ पे। ये मैंने तुम लोगों को बोला भी था, तुम्हें खुद ट्राई करना है। कुछ लोगों ने ट्राई किया, बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने ट्राई नहीं किया वो अब देख लें और इसको देखने के बाद एटलीस्ट ट्राई कर लें, क्योंकि तुम ट्राई करोगे, तुम रफ कॉपी में जितना प्रैक्टिस करोगे उतने ही MATHS में अच्छे बनोगे। 180 प्लस थीटा करनी तो पड़ेगी प्रैक्टिस, आज नहीं तो कल, नहीं करोगे तो धीरे धीरे MATHS मुश्किल लगती जाएगी, है ना। इसी तरीके से क्या होगा, कॉसेक 180 प्लस थीटा हम लिख सकते हैं। अब राइट, अब देखो इन सब की वैल्यू हम एक साथ लिखेंगे, पहले हम देख लेते हैं, तो देख ही लेते हैं चलो। तो देखो 180 प्लस थीटा मतलब थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट में सिर्फ क्या होता है टेन पॉजिटिव, और क्या पॉजिटिव होता है कॉट, बाकी सबकी वैल्यू क्या आएगी नेगेटिव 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 नेगेटिव। अब 180 है तो चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, साइन का साइन रहेगा। तो 180 प्लस थीटा क्या होता है minus sine theta, cos 180 plus theta क्या होगा माइनस कॉस थीटा। इसी तरीके से नेक्स्ट क्या लिख देंगे हम टेन थीटा कॉट थीटा, कुछ भी चेंज नहीं करना 180 की वजह से। सेक की वजह से क्या रहेगा ये सेक थीटा ही रहेगा। Cosec theta, cosec 180 plus theta is equal to क्या होगा माइनस कॉसेक थीटा। क्लियर। अब अगर हम ये लिख चुके हैं तो इसी तरीके से हम लोग एक और बात लिख सकते हैं यहाँ पे 270 माइनस थीटा के लिए। तो हम क्या लिख सकते हैं साइन 270 माइनस थीटा, इसी तरीके से कॉस 270 माइनस थीटा। दिमाग काम करना चाहिए, 270 दिख रहा है मतलब चेंज होगा। फिर क्वाड्रेंट डिसाइड कर लो कि 270 माइनस मतलब कौन सा क्वाड्रेंट होता है, तो ऑटोमेटिकली आंसर आते जाएंगे 270 माइनस थीटा। इसी तरीके से हम लिख सकते हैं कॉट 270 माइनस थीटा। इसी तरीके से हम लोग लिख सकते हैं sec 270 minus theta. Clear, cosec 270 minus theta. अब हम इन सब की वैल्यू लिखना चाहते हैं, अब हम इन सब की वैल्यू तो लिखना चाहते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि 270 माइनस थीटा मतलब सेम वही थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव होता है टेन और कॉट। जो यहाँ पे हम लिखेंगे उससे डिसाइड नहीं करते, यहाँ पे टेन है कॉट है उससे हमने डिसाइड किया। देखो यहाँ टेन और कॉट था तो इसी के सामने प्लस लिखा है, बाकी सबके सामने क्या आएगा माइनस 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 माइनस। ये सब हम इस एक साथ लिख रहे हैं इसलिए हम लोग प्लस प्लस माइनस लगा पा रहे हैं, पर पर्टिकुलर एट ए टाइम हम लोगों को ए की वैल्यू लिखनी होती है। क्लियर। अब देखो Sine two seventy minus theta, तो टू सेवेंटी चेंज कर देगा, तो इसको क्या बना देगा ये कॉस थीटा, कॉस को क्या बना देगा साइन थीटा, टेन को बना देगा ये कॉट थीटा, इसी तरीके से कॉट को ये क्या बना देगा टेन थीटा, एंड नेक्स्ट क्या बना देगा कॉसेक थीटा, और कॉसेक को ये क्या बना देगा सेक थीटा। ओके, तो ये वैल्यू है। अब इनका, इनसे रिलेटेड हम एग्जाम्पल कर, कर लेते हैं। एग्जाम्पल हम लोग थर्ड क्वाड्रेंट में कोई वैल्यू निकालते हैं, फाइंड द वैल्यू ऑफ, किसकी निकाले देखो, टेन कॉसेक की निकालते हैं इस बार, कॉसेक टू टू फाइव डिग्री हम लोगों को निकालना है। अब देखो टू टू फाइव करने के दो तरीके हैं हमारे पास, एक हम लिख सकते हैं कॉसेक वन एटी प्लस फोर्टी फाइव, और हम इसको लिख सकते हैं कॉसेक टू सेवेंटी माइनस फोर्टी फाइव। दोनों तरीके हम यूज़ कर सकते हैं। अब देखो टू ट्वेंटी फाइव पहले से ही हमें पता है कौन से क्वाड्रेंट में, थर्ड में, और थर्ड में टेन पॉजिटिव होता है तो कॉसेक टू नेगेटिव होगा, तो हमारा आंसर क्या आएगा माइनस, क्या आएगा माइनस। अब वन एटी है तो नो चेंज, कॉसेक थीटा ही ऐसे कैसे रहने देंगे, और थीटा की जगह फोर्टी फाइव है इसलिए फोर्टी फाइव, और टू सेवेंटी चेंजिंग लाइन है इसलिए उसको क्या कर देगा सेक में चेंज कर देगा, और है तो यहाँ फोर्टी फाइव, यहाँ फोर्टी फाइव था इसलिए फोर्टी फाइव, तो आंसर कितना हो गया माइनस रूट टू। इस तरीके से भी माइनस रूट टू और इस तरीके से भी माइनस रूट टू, दोनों तरीके से आंसर कितना हो गया हमारा माइनस रूट टू। क्लियर। अब हम लोग देखो कुछ वैल्यूज़ हैं जो मैं तुम्हें लोगों को बताना चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पे अभी तो ऐसा लगेगा हमें कि हम याद कर रहे हैं, बट हम लोग जब ग्राफ पढ़ेंगे तो ये वैल्यू हम लोगों को याद हो जाएगी, ग्राफ से याद हो जाएगी वैल्यू, क्या वैल्यू किसकी बात हो रही है। तो देखो यहाँ पे क्या होता है जीरो डिग्री, इसी तरीके से यहाँ पे क्या होता है नाइन्टी डिग्री, फिर वन एटी डिग्री, फिर हम यहाँ क्या लिखते हैं भाई टू सेवेंटी डिग्री। ओके, अगर इसको मैं रेडियन में लिखना चाहूँ तो नाइन्टी डिग्री का मतलब क्या होता है पाई बाई टू, ये भी हम लोगों को पता होना चाहिए। इसी तरीके से वन एटी का मतलब क्या होता है पाई रेडियन होता है, this thing we should remember. और टू सेवेंटी को हमें चेंज करना है तो देखो टू सेवेंटी को हम कर सकते हैं, टू सेवेंटी को हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं पाई बाई वन एटी से। अब देखो ये जीरो से जीरो कट गया और ये किससे कट रहा है नाइन से, तो ये थ्री बाई टू हो जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं three pi by two. Okay, और ये क्या हो जाएगा टू पाई। अब देखो तुम इसको वैसे भी समझ सकते हो, ये टू पाई, ये तो जीरो डिग्री की वैल्यू हम लोगों ने जीरो रेडियन में लिखी है और थ्री सिक्सटी डिग्री की जगह हम लोगों ने क्या लिखा है टू पाई लिखा है। अब मैं कहीं पाई बाई टू लिखूँ या नाइन्टी डिग्री सेम है, कहीं मैं पाई रेडियन लिखूँ या वन एटी डिग्री लिखूँ सेम है, कहीं मैं three pi by two radian लिखूँ या टू सेवेंटी डिग्री लिखूँ सेम है, दोनों के दोनों क्या होते हैं सेम।
अब देखो हम आगे बढ़ते हैं, जैसे कि मान लो 360 तक हम आ गए। अब 360 के आगे अगर मुझे और ऐड करना हो तो मैं कैसे ऐड करके लिख सकता हूँ, क्या हो जाएगा ये 450। अब 450 पता है क्या होता है, फाइव पाई बाई टू। तुम इसको पाई बाई वन एटी से मल्टीप्लाई करके देख सकते हो। जैसे हम लोगों ने थ्री पाई बाई टू निकाला ना टू सेवेंटी डिग्री को पाई अपन वन एटी से, वैसे ही तुम फोर फिफ्टी को पाई अपन वन एटी से मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, तो ये फाइव पाई बाई फोर आएगा। इसी तरीके से वन एटी ही लाइन पर अगर फोर फिफ्टी में हम ऐड करें नाइन्टी तो ये कितना होगा फाइव फोर्टी, और फाइव फोर्टी यकीन मानो क्या है ये थ्री पाई। क्लियर। इसी तरीके से नेक्स्ट जो है हमारा आंसर कितना आएगा फाइव फोर्टी के बाद सिक्स थर्टी, जो है actually seven pi by two. क्या है सेवन पाई बाई टू। इसी तरीके से हम इसके अंदर और ऐड करते चलेंगे तो ये हो जाएगा सेवन ट्वेंटी। सेवन ट्वेंटी का मतलब हो जाएगा फोर पाई। कितना हो जाएगा फोर पाई। अब देखो हम वैल्यू जानना चाहते हैं साइन कॉस की इन लाइंस पर वैल्यू। जैसे कि मान लो मुझे वैल्यू निकालनी है, चेंजिंग लाइन पर क्या है जीरो है, चेंजिंग लाइन पर क्या है साइन थ्री सिक्सटी है, ओ सॉरी not changing line पर। इसी तरीके से यहाँ पे क्या है साइन सेवन ट्वेंटी भी है। ये सब बराबर होते हैं, डैश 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 बराबर। अब हम लोग कौन सी वाली वैल्यू ले रहे हैं वन एटी फाइव फोर्टी, तो ये कितना होता है वन एटी डिग्री लिखो तुम यहाँ पे, या फिर लिखो साइन फाइव फोर्टी। ये सब की सब वैल्यू होती है जीरो। कितनी होती है जीरो। हम एक्चुअली ये लिख सकते हैं sine n pi is equal to zero, मतलब देखो sine pi zero, sine two pi zero, sine three pi zero, sine four pi zero. समझ पा रहे हो? ये वैल्यू हम लोगों को याद रखनी है, फिर हम लोग इसको ग्राफ से अपने आप बना पाएंगे। अब देखो कॉस की हम बात करते हैं, तो चेंजिंग लाइन पे ऊपर वाली जो वैल्यूज़ हैं वहाँ पे कॉस की वैल्यू होती है जीरो और नीचे भी उसकी वैल्यू रहेगी जीरो। मतलब कॉस नाइन्टी की वैल्यू तुम लोग निकाल लो, या फिर कॉस टू सेवेंटी की वैल्यू निकाल लो। मतलब कॉस यहाँ पे इस लाइन पे cos theta is equal to क्या होता है जीरो, और इस वाली लाइन पे साइन थीटा की वैल्यू कितनी होती है भाई जीरो। अब यहाँ पे कॉस थीटा कितना है और यहाँ पे साइन थीटा कितना है वो भी हम लोगों को पता हो जाना चाहिए। क्लियर? तो देखो वो भी हम लोग देख लेते हैं। तो अगर मैं चेंजिंग लाइन पर कॉस की वैल्यू निकालूंगा तो मुझे वैल्यू कितनी मिलेगी, जैसे ये टू सेवेंटी मैंने लिख के छोड़ दिया है यहाँ पे, इसको आगे हम लोग बढ़ाते हैं। Cos four fifty is equal to cos six thirty, ये सब के सब वैल्यू कितनी होती है जीरो। तो चेंजिंग लाइन पर कॉस थीटा होता है जीरो और नॉट चेंजिंग लाइन पर साइन थीटा क्या होता है जीरो। मतलब sine pi, sine two pi, sine three pi, sine four pi, sine five pi, ये सब क्या होंगे जीरो। अब हम इसका उल्टा कर रहे हैं कि जहाँ कॉस जीरो है वहाँ साइन कितना होगा। ओके, तो देखो ये वैल्यू के लिए हम लोग रेड कलर यूज़ कर लेते हैं। तो अगर कोई तुमसे बोले कि कॉस पाई या फिर देखो यहाँ पे कोई बोले तुम्हें कॉस थ्री पाई और इधर ही फाइव पाई भी आएगा, ये कॉस फाइव पाई, तो देख रहे हो पाई का मल्टीपल ऑड है, तो ये सब आंसर आता है माइनस वन। ये भी हम ग्राफ से समझेंगे, बट अभी याद रख सकते हैं। इसी तरीके से अगर मैं तुमसे बात करूँ कॉस जीरो डिग्री की, कॉस थ्री सिक्सटी डिग्री की, कॉस थ्री सिक्सटी वापस से लिख लेते हैं हम लोग, थोड़ा अच्छे से लिखने में नहीं आया है। Cos three sixty degree is equal to cos seven twenty degree, ये सब की वैल्यू होती है वन। मतलब cos even pi, cos zero, cos two pi, cos four pi, cos six pi, cos eight pi, cos ten pi, मतलब cos two n pi is equal to value कितनी होती है वन। और कॉस ऑड पाई जो हम लोगों को चेंजिंग लाइन पे लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा है रेड कलर में, cos pi, cos three pi, ये सब की सब वैल्यू कितनी होती है माइनस वन। समझ में आ रही है बात? इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे साइन की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहूँ, जैसे कि साइन नाइन्टी तो तुम्हें पता ही होगा, उससे ही तुम याद कर सकते हो, बाकी भी यहीं इसी जगह पे कौन है, फोर फिफ्टी भी है। इसी जगह और भी एंगल्स आएंगे, इस जगह अगला एंगल कितना आएगा सेवन ट्वेंटी में अगर हम नाइन्टी एट करेंगे तो साइन एट टेन, ये सब के सब होते हैं वन। ये किससे हम याद कर सकते हैं, साइन नाइन्टी वन, टेंथ क्लास में जो हमने याद किया। अब देखो ऊपर तो हम लोगों ने वैल्यू कैलकुलेट कर ली, अब नीचे वाली वैल्यू भी हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ से साइन की वैल्यू, तो यहाँ से साइन टू सेवेंटी डिग्री, यही साइन सिक्स थर्टी, इसी तरीके से आगे हम बढ़ते जाएंगे तो ये सब की सब वैल्यू होती है माइनस वन। ऊपर तो होता है साइन वन और नीचे होता है साइन माइनस वन। तो ये वैल्यू है थोड़ी सी याद रखने वाली टाइप वैल्यू है। अब नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग थोड़ा रेडियन वाला कन्वर्जन भी देखेंगे कि जहाँ डिग्री में होता है तो उसको अगर रेडियन में चेंज कर दो तो एंगल कैसे कैसे कैलकुलेट किए जा सकते हैं, वो नेक्स्ट सेशन के अंदर देखेंगे हम लोग। आज की डीपीपी में उससे रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते हैं तो उसको ट्राई करना। पहले किस में चेंज कर लेना, रेडियन को डिग्री में, फिर हम लोगों ने जो मेथड सिखाया वो।